अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Zaeem Younas है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की video में हम डिस्कस करने वाले हैं everyday science का क्विज नंबर 12। इससे पहले के जो 11 क्विजेज हैं वो भी एक मेरे चैनल पे एक अलग प्लेलिस्ट में मौजूद हैं, आप वो भी देख सकते हैं। आज की video के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs जो कि डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम से लिए गए हैं। तो आज की video बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, 3 से 4 मिनट की video है जो कि आपके लिए आज के दिन के लिए प्रोडक्टिव टाइम साबित हो सकता है। सिर्फ 3 से 4 मिनट, तो आपने video को एंड तक देखना है और आपके पास कोई भी सजेशन या फीडबैक हो तो आप कमेंट्स में जो है वो बता सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की video बिना कोई टाइम ज़ाया किए। तो क्वेश्चन नंबर 1 हमारे पास है vitamin B one is. Vitamin B one जो है वो कौन सा विटामिन है? क्या वो वाटर सोलबल विटामिन है या वो फैट सोलबल विटामिन है या दोनों की क्वालिटीज हैं इसमें या नन ऑफ these? तो इसका आंसर हमारे पास है वाटर सोलबल। तो इधर से हमें पता चला कि विटामिन बी वन जो है वो वाटर सोलबल विटामिन है। 2 हमारे पास है what are liquids that evaporate quickly called. ऐसे लिक्विड जो कि एवेपोरेट हो जाते हैं क्विकली यानी कि वेपर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं बहुत जल्दी से, उनको हम क्या कहते हैं? तो हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं, वोलेटाइल, विस्कोस, एवेपोरेटिव या नन ऑफ these. तो इसका आंसर हमारे पास है वोलेटाइल। तो वोलेटाइल लिक्विड्स ऐसे लिक्विड्स होते हैं जो कि एवेपोरेट हो जाते हैं क्विकली से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है Sir Frederick Banting discovered one of the following vaccines. Sir Frederick Banting ने कौन सी वैक्सीन जो है वो डिस्कवर्ड की? तो हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं कोविड नाइनटीन, इंसुलिन, एंटीबॉडीज या नन ऑफ these. तो इसका आंसर हमारे पास है इंसुलिन। तो आपने याद रखना है कि सर फ्रेडरिक बैंटिंग ने इंसुलिन जो वैक्सीन है इसको डिस्कवर्ड किया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है what is the largest organ in the human body. इंसानी जिस्म के अंदर लार्जेस्ट ऑर्गन जो है वो कौन सा है? हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं और ये याद रखना है कि ये काफी दफा एग्जाम में रिपीट हो चुका है, तो आपने ये जो है क्वेश्चन को हमेशा याद रखना है। हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं लीवर, स्किन, हार्ट, ब्रेन। तो इसका आंसर हमारे पास है स्किन। तो स्किन जो है वो लार्जेस्ट ऑर्गन है ह्यूमन बॉडी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है how many muscles are there in the human body. इंसानी जिस्म के अंदर मसल्स कितने होते हैं? तो हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं 638, 641, 639 या 637। तो इसका आंसर हमारे पास है 639 मसल्स। कहीं पे आपको ऑप्शन ये भी मिल सकता है 640 का, तो आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं अगर 639 का ना हो, ठीक है। तो 639 या 640 मसल्स जो होते हैं वो इंसानी जिस्म के अंदर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है haemoglobin combines with and transport to different cells of the body. Haemoglobin जो है वो किसके साथ कंबाइन होती है और फिर different cells of the body तक वो जो है वो ट्रांसपोर्ट हो जाती है। तो हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स जिनको ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं, रेड ब्लड सेल्स जिनको एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। हमारे पास थर्ड ऑप्शन है बोथ ए एंड बी और लास्ट ऑप्शन हमारे पास है प्लेटलेट्स जिनको हम थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं। तो ये भी नाम लिखे हो सकते हैं, तो इस, इसलिए बता रहा हूँ कि समटाइम्स हमारे पास ऑप्शन ऐसे दिए होती हैं ल्यूकोसाइट्स, एरिथ्रोसाइट्स। ल्यूकोसाइट्स किसको कहते हैं? व्हाइट ब्लड सेल्स को।
रेड ब्लड सेल्स को कहते हैं एरिथ्रोसाइट्स और प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट्स कहा जाता है। तो इसका आंसर हमारे पास है रेड ब्लड सेल्स यानी कि एरिथ्रोसाइट्स। तो हीमोग्लोबिन जो है वो हमेशा रेड ब्लड सेल्स के साथ कंबाइन करती है and transport to the different cells of the body. Next question हमारे पास है digestion of food is complete in the, जो फूड की डाइजेशन है वो कहाँ पे कंप्लीट हो जाती है? तो हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन या स्टमक। तो इसका आंसर हमारे पास है स्मॉल इंटेस्टाइन। तो जो डाइजेशन ऑफ फूड है वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो है वो कंप्लीट हो जाती है। Which is the longest bone in the human body? अब इंसानी जिस्म के अंदर सबसे जो लॉन्गेस्ट बोन है, सबसे लंबी जो हड्डी है वो कौन सी है? तो हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं, फीमर, स्टेपिस, टीबिया, ह्यूमरस। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये हड्डियां कौन कौन सी हैं और कहाँ कहाँ पे जो है ये लोकेटेड होती हैं। इधर से ही आपको आंसर मिल जाएगा। फीमर जो होता है ये लेग में होती है, ठीक है। और अगर हम स्टेपिस की बात करें और टीबिया और ह्यूमरस की बात करें, टीबिया भी जो होती है ये जो हमारा नी होता है उससे नीचे वाली जो बोन होती है वो टीबिया होती है, और जो हमारे नी से ऊपर वाला पोर्शन है जो हमारे वेस्ट तक इधर जो बोन होती है उसको फीमर कहते हैं, और जो हमारे बाजू की बोन होती है उसको हम ह्यूमरस कहते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हमारे पास है फीमर। इधर से ही हमें पता चल गया कि फीमर जो है वो लॉन्गेस्ट बोन होती है ह्यूमन बॉडी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है sensitive layer of the eyes. हमारे पास डिफरेंट जो है वो लेयर्स दी गई हैं आपके पास ऑप्शंस में, तो आपने इसमें से बताना है कि सबसे सेंसिटिव लेयर जो है वो आई की वो कौन सी है। तो हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं, रेटिना, सेक्लेरोटिक, कोरॉइड्स या नन ऑफ these. तो इसका आंसर हमारे पास है रेटिना। तो रेटिना जो है वो सबसे सेंसिटिव लेयर होती है आई की। लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है a test that detects abnormalities brain in called. एक टेस्ट जिस, जिसकी वजह से ब्रेन के अंदर, दिमाग के अंदर एबनॉर्मेलिटीज है, या दिमाग की जो अंदर की चीजें हैं, स्ट्रक्चर्स हैं, जो वो स्टडी हम कर सकते हैं या एबनॉर्मेलिटीज को डिटेक्ट कर सकते हैं, ऐसे टेस्ट को क्या कहते हैं? तो हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस हैं, ईसीजी, ईईजी, एमआरआई या नन ऑफ these. अब सबसे पहले हम इनकी एब्रीवेशन को समझते हैं कि ये क्या है। ईसीजी से मुराद है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। कार्डियो जो है वो हार्ट से निकला हुआ वर्ड है, तो अगर तो हार्ट की एबनॉर्मेलिटीज को हम स्टडी करेंगे या हार्ट को हम स्टडी करेंगे तो उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। हार्ट को स्टडी करेंगे तो उसको सिंपल हम कार्डियोलॉजी कहेंगे, लेकिन ईसीजी का मतलब है कि अगर हम हार्ट को इस वजह से डिटेक्ट कर रहे हैं कि हमने उसके अंदर से एबनॉर्मेलिटी डिटेक्ट कर रहे हैं कि क्या वो सही से काम कर रहा है या नहीं काम कर रहा। इसी तरह ईईजी की एब्रीवेशन होती है इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी। एंसेफेलॉन जो है वो ब्रेन को कहते हैं, इसीलिए ब्रेन के अंदर अगर हम कोई चीज स्टडी करेंगे तो उसको, उसकी एबनॉर्मेलिटीज को डिटेक्ट करने के लिए कोई टेस्ट करेंगे तो उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी। और एमआरआई है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। तो इधर से ही आपको आंसर मिल गया, तो इसका आंसर हमारे पास है ईईजी यानी कि इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी। Cardio, heart, encephalon, brain.
तो क्वेश्चन आपको किसी और एंगल से भी आ सकता है। A test that detects abnormalities in heart is called. अब आपका ऑप्शन क्या बन जाएगा? अब आपका आंसर बन जाएगा ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। और अगर आप ब्रेन के बारे में पूछा जा रहा है तो इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी। तो ये था आज की वीडियो और ये था वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल रही होगी। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। वस्सलाम।